हेलो आज कि यूटिव में बात करने वाले हैं दिवाले पर रिलीज होने वाली मूभी यानि की टाइगर तरीक के बारे में जी हाँ और गाईज यह मूभी के बारे में गुछ मेडिया रुपोर्ट्स के हुआले से मूभी में कुछ ऐसे इससीन है जो कि ओह दूसरी फिल्मों में दिखां जाचुके है यानि कि फिल्म में लगब लगब 30 भी 30 पहली यानि कि किसी और फिल्म को से और होपी किया गया रियर पठान हो गया जवान हो गया या फिर वार मुवी है इन मोवी में से जो है कुछ एक सिंट को जो है कुछ उसको जो है कोपी किया गया है और इस मूझी में इसा कुछ दिखाने लायक है ही नहीं, जो इस movie का खुद का अपना हो, यानि कि सारे चीजों को जो है, फोपी किया गया है, तो भाइस साफ जो है, जब फोपी किया गया है, तो लोग इससे देखने आकर जाएंगे, जिस चीज़ को पहले ही देख चुके हैं, उस चीज़ को देखने के लिए आप लोग क्यों जाएंगे तो फिलाल इससे तो यहीं सावित होता है कि यह मुवी भी जो है खत्रे में है और देखने हाला कि जो है जिस मुवी में भाइजानों और वो मुवी जो है फ्लॉप हो जाए बहुत ही मुश्किल होता है यहां तक आप नामों की मान के चलिए लेकिन अगर जब बजट जादा बड़ा हो और वो मुवी जो है किसी फिल्म से जो है उसके सीन जो है कोपी किये गया है तो वहां पे प्रोब्लम हो सकती है तो देखते हैं वाइजान की यह मुवी आती है तो कैसी होती है क्योंकि गाइज जो है इसमें बहुत सारे सीन या फिर एक्सन के उसको जो है कोपी किये गया है चाहे इसके पहले वाले फ्रेंचाइज से कोपी किया गया हो या फिर पठान जवान या फिर वार से कोपी किया गया है तो गाईज जो है एक बार किसी और फिल्म में दिखाया जा चुका है तो उसको दोबारा से दिखाया जाने पर पब्लिक पसंद तो नहीं करेगी देखते हैं आगे होता है क्या फिलाल गाई इस वीडियो में इतना ही मिलते है को और नए वीडियो में नए जनकारी के साथ तब तक के लिए जय है